दुर्ग के केंद्री जेल में हुई एक कैदी की मौत के बाद 36 गड़ प्रदेश के ग्रिह मंत्री विजेश शर्मा ने शनिवार को केंद्री जेल का आकश्मिक दौरा किया जहां इस दौरान मौजुद मीडिया से बादशित भी की शनिवार को सुबह केंद्री जेल पुँचे ग्रिह मंत्री विजेश शर्मा के इस दौरे को जेल में हुई कैदी की मौत और कवरधा के लोहार डीह के चर्चित आगजिनी कांड से जोड़ कर देखा जा रहा है बता दे जेल में निरिचण के बाद जब मीडिया ने उनसे जेल में कैदी की मौत को लेकर सवाल किया तो उन्होंने कहा कि इस मामले में जो भी गुनहगार है वह सजा का पात्र है और कारवाई के तहत वहाँ पर पूरे थाने को बदल दिया गया है और कलेक्टर एस पी को स पस्पेंट कर मुख्यमंत्री के द्वारा जाच आयूग बिठाया गया है जाच के बाद जो गुनहगार है उसके खिलाफ कारवाई होगी उन्होंने कॉंग्रेस को आड़े हाथ हो लेते हुए कहा कि लोहाडी मामले में कॉंग्रेसी वहाँ जा रहे हैं और बिरनपूर कां कि जिसको भी जहाँ जाना है वहाँ जाए हमने किसी को रोका नहीं है लोहाडी है गाउ हमारा है और हम उसे संभाल रहे हैं लेकिन जान बूच कर इस बात को बिए करना मैं सोचता हूं कि यह अनावशक राजनीती है यह नकरात्मक राजनीती है सकरात्मक राजनीती की तरफ बढ़ना चाहिए प्रॉपिट शेरिंग के मॉडल पर भी उनके साथ काम हो एक पैसा मिलता है साथ ही साथ जब बाहर निकले उसको बैंक का फाइनन्स में मिल जाए इसके लिए कोशिश ने नया चीज खरीदना या नहीं करना शुपकारे करना या नहीं करना या अपने बहुत सारे लोगों की अपनी भावना हैं मतलब उसमें तो आप जो अपकी मानीता है भावना है जो आपने परंपरा से परिवार में सीखा है उसका मौझत हो पालन करिया उसमें तरक वितरक isn't की नहीं किया जाना चीए नहीं इसक将 चाले प्र जो पूलिस की पुलिस में जो सर्जरी हुई है ये है इंदू ब्रोडकास्टिंग प्राइविट लिमिटेड और आप देख रहे हैं इंडियन निउस हर पल हर शन हर सच